स्वागत है आप सभी विद्यार्थियों का हमारे YouTube चैनल ECONOMICS PRIME पर। विद्यार्थियों, जैसा कि हमने आपसे कहा था कि अब हर दिन आपको जो है एक वीडियो अपडेट मिलेगा, जिससे आप यह समझ पाएंगे कि अर्थशास्त्र के विभिन्न तरह के जो कंसेप्ट हैं वो किस तरह के हैं। आज का जो हमारा क्वेश्चन होगा वो बहुत ही महत्वपूर्ण होने वाला है, क्योंकि इसको कई बार जो है झारखंड प्राइमरी बोर्ड में पूछा गया है, बिहार बोर्ड में पूछा गया है, तो इसलिए ये प्रश्न बहुत ही महत्वपूर्ण हो जाता है। और देखा जाए तो जितने भी कंसेप्ट हम लोग पढ़ते हैं ECONOMICS में, उनका आधार भी ये कहा जा सकता है। यानी कि आज जो हम लोग टॉपिक देखने वाले हैं कि आर्थिक समस्या किसे कहते हैं, यह कैसे और क्यों उत्पन्न होता है, ये बेसिक कंसेप्ट है, ठीक है। और यहीं से जो है दूसरे अन्य कंसेप्ट को जोड़ा जाता है, तो इसलिए आप इस वीडियो को शुरू से अंत तक ज़रूर देखिएगा, तभी आपको सारे कंसेप्ट आगे आने वाले अच्छे से समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो चलिए शुरू करते हैं। क्या कह रहा है सबसे पहले कि आर्थिक समस्या किसे कहते हैं, और दूसरे में क्या कह रहा है कि यह कैसे और क्यों उत्पन्न होता है। तो सबसे पहले हम लोग जानने का प्रयास करेंगे कि आर्थिक समस्या है क्या भाई, है ना। तो आर्थिक समस्या देखिए उत्पन्न कैसे होता है। सबसे पहले इसको समझिए कि पहली चीज़ कि हम जो मनुष्य हैं ना, वो हमारी आवश्यकताएं क्या है, या सीमित हैं या फिर अनलिमिटेड हैं, ठीक है। आप इसको समझ पा रहे होंगे। दूसरी चीज़ कि इन असीमित आवश्यकताओं को जो है पूरा करने के लिए हमारे पास साधन जो हैं वो सीमित हैं। साधनों की जो मात्रा है वो क्या है, बहुत सीमित है, बहुत कम मात्रा में हमारे पास संसाधन उपलब्ध हैं, ताकि हम जो है वही सीमित साधनों का प्रयोग करें और उन असीमित आवश्यकताओं को पूरा करें। लेकिन हमारी आवश्यकताएं जो है वो हद से गुजर जाती है, मतलब कि बहुत ज़्यादा है, ये आवश्यकताएं इतनी ज़्यादा है कि उसकी लिस्ट लंबी चौड़ी हो चुकी है, ठीक है। जैसे उदाहरण के तौर पे कहें तो एक विद्यार्थी को क्या चाहिए, कलम, कॉपी, किताबें, पेंसिल, चौक, है ना, इन सारी चीज़ों की ज़रूरत होती है। इसके अलावा अगर हम बात करें अभी के समय में तो मोबाइल की ज़रूरत है, है ना, चूँकि सभी इस वक्त घर में, घर से ही रह करके जो है तैयारी कर रहे हैं, तो मोबाइल की आवश्यकता है। सिर्फ हम यहाँ पर एक विद्यार्थी की बात कर रहे हैं, लेकिन एक सामान्य मनुष्य की बात करें तो उनकी आवश्यकताएं क्या होगी। तीन आधारभूत आवश्यकताएं तो हर किसी की होती है। ये तीन आधारभूत आवश्यकताएं क्या है, पहली चीज़ भोजन, ठीक है, दूसरी चीज़ कि कपड़े, और तीसरी चीज़ रहने के लिए मकान। ये तीन मूलभूत आवश्यकताएं हर किसी को चाहिए। लेकिन इसके अलावे भी हम मनुष्यों की अनंत आवश्यकताएं हैं या असीमित आवश्यकताएं हैं, बहुत सारी रिक्वायरमेंट्स हैं, बहुत सारी नीड्स हैं। जैसे लैपटॉप की रिक्वायरमेंट हो सकती है, हमने जैसे मोबाइल की रिक्वायरमेंट कही, ठीक उसी प्रकार से हम कह सकते हैं आगे कि कैलकुलेटर की भी हमें ज़रूरत होती है।
इसके अलावा आप कहें तो हमें चप्पल की ज़रूरत होती है, जूते की ज़रूरत होती है, साइकिल की ज़रूरत होती है, गाड़ी की ज़रूरत होती है, है ना, विभिन्न तरह की चीज़ें हैं। ये तो सिर्फ वस्तु की बात हो गया। इसके अलावा हमें सेवाएं भी चाहिए होता है, जैसे डॉक्टर की सेवा, टीचर की सेवा, वकील की सेवा। इसके अलावा अगर हमें घर में कोई छोटे मोटे काम है जो हम खुद नहीं कर सकते तो उसके लिए कामगार व्यक्ति को बुलाते हैं। तो हमें विभिन्न तरह की सेवाएं भी चाहिए होता है। इस प्रकार से हम कह सकते हैं कि हम मनुष्यों की जो आवश्यकताएं हैं वो क्या है, यह सीमित हैं, ये अनंत हैं। समझ में आ गया होगा। और उन असीमित आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए हमारे पास साधन जो हैं वो क्या हैं, सीमित हैं, लिमिटेड अमाउंट में है। ठीक है, समझ में आ गया होगा। ठीक है, इसके अलावे अब ये जो सीमित साधन है ना, ये सीमित साधन तो है लेकिन इनका वैकल्पिक प्रयोग है। क्या बोला जा रहा है यहाँ पे देखिए, वैकल्पिक प्रयोग, इसको आप नोट कर लीजिए, वैकल्पिक प्रयोग। ठीक है, अल्टरनेटिव यूजेज बोलते हैं इसको। तो यहाँ पर आप देख पा रहे हैं कि हम मनुष्यों की एक तरफ तो आवश्यकताएं जो है वो यह सीमित है, दूसरी चीज़ कि उन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए साधन सीमित हैं, और तीसरी चीज़ कि ये सीमित साधन ही नहीं है बल्कि इससे सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण क्या है कि इन सीमित साधनों का वैकल्पिक प्रयोग हो सकता है। समझ में आ गया होगा। तो यहीं से हमारे पास चयन की समस्या उत्पन्न हो जाती है और इसी चयन की समस्या को हम लोग आर्थिक समस्या कहते हैं। चुनाव की समस्या क्यों उत्पन्न हो रही है? क्योंकि मनुष्य की आवश्यकताएं जो है वो असीमित हैं, बहुत ज़्यादा है, और उन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए साधन सीमित हैं और उन सीमित साधनों का वैकल्पिक प्रयोग है। जैसे कि हमारी मान लीजिए कि हम कॉपी भी लेना चाहते हैं, कलम भी लेना चाहते हैं, किताबें भी लेना चाहते हैं, बहुत सारी आवश्यकताएं हैं। लेकिन इन सभी आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए मान लीजिए कि हमारे पास सौ रुपये पैसे हैं। अब सौ रुपये से हम कैसे भाई जो है वस्तु खरीदें, कॉपी खरीदें, कैसे जो है किताब खरीदें, कैसे जो है कलम खरीदें, कैसे अन्य सारी आवश्यकताओं को पूरा करें, है ना। तो आपको यहाँ पर चुनाव करना पड़ जा रहा है कि कौन सी आवश्यक, कौन सी चीज़ जो है या फिर कौन सी वस्तु जो है वो हमारे लिए सबसे इम्पोर्टेंट है, सबसे जल्दी चाहिए होता है, सबसे पहले चाहिए होता है, तो हम उसी का चुनाव करते हैं। तो यहाँ पर जो आपको चुनाव करना पड़ गया कि हम कौन सी वस्तु जो है खरीदें, कौन सी वस्तु ना खरीदें, कौन सी वस्तु को हम लें, कौन सी वस्तु को ना लें, है ना। चूँकि इस, इसलिए आपको ये सामना करना पड़ रहा है क्योंकि आपके पास साधन जो है वो सीमित हैं, है ना। और जैसे ही मनुष्य की एक और बात है कि जैसे ही मनुष्य की एक आवश्यकता पूरी हो जाती है, उनके सामने दूसरी आवश्यकता पनप जाती है। तो इसीलिए हम कह रहे हैं कि मनुष्य जो है एक लालची जानवर है या फिर लालची प्राणी है, है ना। क्योंकि उनकी लालसा, उनकी उत्सुकता, उनकी इच्छाएं, उनकी आकांक्षाएं कभी पूरी होती ही नहीं है।
व्यक्ति इच्छा के साथ आता है और इच्छा के साथ ही मर जाता है। तो यहीं से हमारे पास भाई चूँकि हमारे साधन सीमित हैं और हमारी आवश्यकताएं असीमित हैं और उन सीमित साधनों का वैकल्पिक प्रयोग है, इसी के कारण हमारे पास चयन की समस्या उत्पन्न होती है, चुनाव की समस्या उत्पन्न होती है। और इसी को हम लोग, इसी चयन की समस्या को हम लोग कहते हैं आर्थिक समस्या। समझ में आ गया होगा। दूसरी चीज़ यहाँ पर पूछा है प्रश्न में क्या कि यह कैसे और क्यों उत्पन्न होता है। कैसे उत्पन्न होता है आपको तो पता चल गया प्रोसेस इसका क्या है, है ना, लेकिन क्यों उत्पन्न होता है तो प्रोफेसर रॉबिन्स ने इसके लिए तीन कारण बताए हैं। ठीक है, पहला कारण क्या बताया उन्होंने कि हमारी आवश्यकताएं ये असीमित हैं, ठीक है, अनंत हैं। दूसरी चीज़ उन्होंने क्या बताया कि उन आवश्यकताओं को पूरा करने के लिए हमारे पास साधन सीमित हैं। और तीसरी मोस्ट इम्पोर्टेंट सबसे अनिवार्य चीज़ क्या बताया उन्होंने कि उन सीमित साधनों का वैकल्पिक प्रयोग है। जैसे हमारे पास अगर सौ रुपये हैं तो हम कॉपी भी खरीद सकते हैं, चाहे तो कलम भी खरीद सकते हैं, चाहे तो हम पेंसिल भी खरीद सकते हैं, चाहे तो हम किताबें भी खरीद सकते हैं। लेकिन इन सभी आवश्यकताओं में से किसी एक या दो या फिर तीन आवश्यकताओं पर खर्च किया जा सकता है। सभी आवश्यकताओं को आप सौ रुपये में मात्र पूरा नहीं कर सकते। ये सिर्फ एग्जाम्पल है सौ रुपये। अगर आपके पास करोड़ों होना तब भी आपकी आवश्यकताएं पूरी नहीं हो पाएंगी, कुछ ना कुछ आवश्यकताएं आपकी धरी की धरी रह जाती है। ऐसा इसलिए क्योंकि जैसे ही आपके पास करोड़ों रुपये आएंगे आप सोचेंगे कि हमारे पास ये भी होना चाहिए, हमारे पास वो भी होना चाहिए, है ना, और उसमें से भी आप क्वालिटी पर चले जाएंगे, है ना, कि हमें इस क्वालिटी की चाहिए, इस रंग के चाहिए। मतलब मनुष्य की आवश्यकताएं जो हैं वो असीमित हैं, ये अनंत हैं, ये आपको दिमाग में बैठा लेना है। ठीक है, दूसरी और बात हमने कर दिया है कि साधन जो है वो क्या है, सीमित हैं, तो इसको आप ध्यान में रख लीजिए। तीसरी मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज़ क्या निकल कर आया कि ये जो सीमित साधन है उन सीमित साधनों का वैकल्पिक प्रयोग है। आप चाहे तो पैसा कॉपी पे खर्च कीजिए, चाहे तो मोबाइल पे खर्च कीजिए, चाहे तो आप जो है कलम पे पैसा खर्च कीजिए, लेकिन आप किसी एक, दो या तीन आवश्यकताओं को पूरा कर सकते हैं, सभी आवश्यकताओं को पूरा आप नहीं कर पाएंगे। ठीक है, ये तो हमने छोटा सा एग्जाम्पल लिया था, उम्मीद करते हैं आपको ये कंसेप्ट समझ में आ गया होगा। अगली वीडियो में फिर से हम मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ। तब तक इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी पढ़ाई में मदद हो सके। ठीक है, ये छोटा सा कंसेप्ट है, ये तीन अंक का हमेशा पूछा जाता है, तो इसको आप नोट करते जाइएगा। और जितने भी पॉइंट्स हमने लिखवाए हैं वो सारे पॉइंट्स बेहतर हैं, और जो डिफिनीशन लिखवाया हमने आर्थिक समस्या का वो बिल्कुल परफेक्ट डेफिनेशन है। ठीक है, तो इस, इसको आप नोट कर लीजिएगा। उम्मीद है ये सारी चीज़ें आपको अच्छे से समझ में आ गया होगा। अगर आपको कंसेप्ट समझने में दिक्कत होती है तो आप हमें हमारे दिए गए नंबर पर कांटेक्ट कर सकते हैं। ठीक है, हमें व्हाट्सअप मैसेज कर सकते हैं, व्हाट्सअप मैसेज के जरिए सवाल पूछ सकते हैं, कमेंट सेक्शन के भी जरिए आप सवाल कर सकते हैं बेझिझक।
लेकिन ये ध्यान में रखिएगा कि अगर आप कॉल या फिर व्हाट्सएप करते हैं, व्हाट्सएप तो आप कभी भी कर सकते हैं, लेकिन कॉल पे खास ध्यान रखिएगा कि आठ बजे के बाद रात में आप कॉल नहीं कीजिएगा, ठीक है। आठ बजे से पहले, हाँ, सुबह को आठ बजे के बाद आप कर सकते हैं और रात को आठ बजे से पहले। तो इन सारी बातों को आप ध्यान रखिए, बाकी हम आपकी हर तरह से मदद करने के लिए तैयार हैं। और वीडियो के कमेंट सेक्शन में आप जाकर के ज़रूर एक कमेंट कीजिए कि आपको यह वीडियो लेक्चर्स कैसा लगा, ठीक है। और दोस्तों के साथ भी इस वीडियो को ज़रूर शेयर कीजिए ताकि उन्हें भी इस चैनल के साथ जुड़ने का मौका मिल जाए और वो भी तैयारी को अपनी मजबूत कर सकें। क्योंकि हम इस जो चैनल क्रिएट किए हैं ECONOMICS PRIME के नाम से, इस पर आप आपको रेगुलर वीडियोस मिलेगा, हर दिन एक वीडियोस अपडेट मिलेगा। हाँ, हो सकता है कि नेटवर्क इशू की वजह से या फिर स्लो नेटवर्क इशू की वजह से हम अपलोड ना कर पाएँ, ठीक है, लेकिन हमारा प्रयास रहेगा कि हर दिन आपको एक वीडियोस मिले और एक नया कंसेप्ट सीखने को मिले। तो उम्मीद करते हैं ये जानकारी आपको अच्छा लगा होगा। चलिए आज की वीडियो में बस इतना ही। तब तक अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए और अगली वीडियो में हम मिलेंगे एक नई जानकारी के साथ। Thank you, bye bye, तब तक के लिए जय हिंद।